अब हम करने वाले हैं हमारे total internal reflection in prism. तो बच्चों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे मैं सब सारे कॉन्सेप्ट को क्लियर करूँगा, ठीक है। जितने भी कॉन्सेप्ट है, जितने भी आपके डायग्राम्स है, जैसे कि एंगल आपके 90 डिग्री वाले, ठीक है, फिर हो गया हमारा 60 डिग्री, फिर 30 डिग्री, ठीक है, 45 डिग्री, ये जितने भी ANGLES हैं, जितने आपको डर लगता है इस प्रिज्म के अंदर, सबको मैं कवर करूँगा अभी, ठीक है। सबसे पहले मैं यहाँ पे एक प्रिज्म बनाता हूँ, राइट एंगल प्रिज्म बना देते हैं मस्त करके, यस, बहुत बढ़िया है ना। अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, बहुत अच्छे से कॉन्सेप्ट वन क्लियर, क्लियर रखना भाई। केस यहाँ पे मैं करता हूँ केस वन, केस वन यहाँ मैं कर रहा हूँ, और देखो बहुत अच्छे से सारे केस में डिस्कस करूँगा, ठीक है। मैं यहाँ से लाइट फेंकता हूँ और आपको हर क्वेश्चन में ना क्रिटिकल एंगल गिवन होगा, ठीक है। आपको हर क्वेश्चन में क्रिटिकल एंगल गिवन होगा। तो मैं यहाँ पे बोल देता हूँ कि जो मेरा क्रिटिकल एंगल है वो है 42 डिग्री, ठीक है भाई। मैंने आपको यहाँ पे बता दिया, हर केस में आपको क्रिटिकल एंगल गिवन होता है। जैसे कि ये प्रिज्म है, ये ग्लास प्रिज्म है, तो यहाँ पे इसका क्रिटिकल एंगल 42 डिग्री है, ठीक है। यहाँ पे मैं यहाँ पे यहाँ से लाइट फेंकता हूँ, मैंने यहाँ से लाइट फेंकी, ठीक है भाई, मैं यहाँ से लाइट, ठीक है, तो मैं यहाँ से अब यहाँ पे लाइट फेंकता हूँ। तो यहाँ पे मैंने लाइट फेंकी बिल्कुल ऐसे, क्लियर है, बिल्कुल स्ट्रेट लाइन फेंकी ऐसे बिल्कुल। तो यहाँ पे जब लाइट मैंने फेंकी तो ये कितने डिग्री का एंगल बन गया, 90 डिग्री का भाई। और 90 डिग्री के केस में बिल्कुल परपेंडिकुलर बन रहा है, तो क्या होगा भाई, हमने क्या पढ़ा था भाई, कोई भी एक प्लेन मिरर से अगर मैं लाइट फेंकता हूँ तो ये बिल्कुल अनडेविएटेड सीधे सीधे चल जाएगी। तो भाई सीधे सीधे फेंक देते हैं इसको यहाँ से, ये। अब यहाँ पे देखो ये कैसा, ये कैसा है, ऐसा है, ठीक है भाई। तो यहाँ पे इसका नॉर्मल मैं बना देता हूँ, लेट सपोज नॉर्मल यहाँ से ऐसे बनेगा इसका, इस जगह से इसका नॉर्मल बनेगा, ठीक है जी। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए आपको ए भी गिवन होगा, आपको प्रिज्म का ए भी गिवन होगा, ये एंगल भी आपको गिवन होगा प्रिज्म का। तो ये आपको लेट सपोज 45 डिग्री है, कितना है 45 डिग्री, ठीक है। ये आपको ए गिवन है इस प्रिज्म का, ठीक है, ये 45 डिग्री है, ये भी आपको ऐसे गिवन होगा लेट सपोज 45 डिग्री, ठीक है जी। तो मैंने यहाँ से इस पर फेंक दिया। अब ये 90, तो ये भी मेरा 90 हो जाएगा, ठीक है जी। ये 45 हो गया। तो देखो ये जब यहाँ से टकरेगा इस पे, जब इसको यहाँ से टकरेगा, ये 45 था, ये 90 था, तो अब ये वाला एंगल मैं बता सकता हूँ कितना हो जाएगा, ये 45 है, ये 90 है, तो इस ट्रायंगल में 45 plus 90 plus x equals to 180 degree, तो ये भी मेरे पे 45 डिग्री हो गया कि नहीं हो गया, बिल्कुल हो गया। अब ये 45 डिग्री हो गया, ठीक है, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है, यहाँ तक क्लियर है। ये 45 डिग्री हो गया। अब देखिए ये पूरा नॉर्मल आ रहा है, ये नॉर्मल आ रहा है, तो भाई ये पूरा का पूरा यहाँ से यहाँ तक 90 होगा ना, होगा ना, तो ये 45, तो ये वाला एंगल भी 45। अब ध्यान से देखिए, ये जो 45 ये वाला एंगल जो है, ये 45 जो बना, ये वाला एंगल, ये मेरा क्या हो गया, ये मेरा क्या हो गया, ये हो गया मेरा इंसिडेंट रे। अब इंसिडेंट क्या हो गया मेरा, 45 हो गया, 45 डिग्री, और यहाँ पे मेरा क्रिटिकल एंगल है 42 डिग्री। मतलब क्या कि जो मेरा एंगल आई है ना is greater than critical angle. और जब ऐसा होता था ना तो क्या होता था मेरे प्यारे बच्चों, जब आई जो हो जाएगा क्रिटिकल एंगल से बड़ा हो जाएगा तो क्या होता था, total internal reflection. बिल्कुल सही बात है, total internal reflection होता था ना। तो भाई total internal reflection होगा तो ये ऐसे जा रहा है यहां से, तो अब क्या होगा, देखो देखो, तो ये एंगल ऑफ इंसिडेंट है। तो अब अगर मैं इसको यहां से नीचे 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 कर दूं, देखो देखो बहुत अच्छे से, एंगल ऑफ इंसिडेंट ये होगा एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन। भाई यहां से आ रही है लाइट तो ये ऐसे जाएगी ना, और ये law of reflection, law of refraction, sorry law of reflection show करेगा, बिकॉज एंगल आई जो होगा मेरा एंगल आर के बराबर हो जाएगा, है ना, क्योंकि total internal reflection का केस है। यहाँ पे देखो आई मेरा 45 डिग्री है, ठीक है, जो कि क्रिटिकल एंगल से बड़ा है, तो बिल्कुल एग्जैक्टली ऐसा नीचे चल जाएगा। अब यहाँ पे पूरा नीचे चलेगा तो ये क्या हो जाएगा, देखो मेरा ये 90 डिग्री, ये 45, तो ये भी मेरा 45। तो अब करने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल अनडेविएटेड नीचे चल जाएगा। तो ये मेरा आ गया केस वन। क्लियर है यहाँ तक कि नहीं है बताओ? सिंपल सा केस था, क्लियर है ना। आगे बढ़ते हैं, हमारे केस सेकंड में आते हैं। तो ये आप तो ये आपको समझ में आ गया होगा। अब देखो जिसका ट्राइंगल अच्छा है नाइन्थ में टेंथ में उसको दिक्कत नहीं होगी। अब अगर मैं केस टू में आता हूँ या फिर मैं बोलूँ केस सेकेंड, केस सेकेंड में अगर मैं आता हूँ और ऐसे ही मैं एक और प्रिज्म ले लेता हूँ, ठीक है जी, मैंने एक प्रिज्म लिया। <clears throat> अभी मैंने यहाँ से लाइट फेंकी थी, अब मैं एक काम करता हूँ, मैं लाइट करता हूँ ऊपर से, ऐसे यहाँ से लाइट फेंकता हूँ इधर से, ठीक है। तो मैंने लाइट यहाँ से फेंकी, देखो यहाँ से मैंने लाइट फेंकी, ये 90 डिग्री की एंगल में बनी, ठीक है भाई, कितने के एंगल में, ये 90 डिग्री के एंगल में बनी। मैं यहाँ से इसको हटा देता हूँ, ओके, बिल्कुल परपेंडिकुलर पड़ी है, अभी परपेंडिकुलर नहीं पड़ रही है। अब मैं इसको परपेंडिकुलर पढ़ाता हूँ ऐसे करके, बिल्कुल परपेंडिकुलर पड़ी यहाँ पे, तो ये 90 हो गई, ठीक है भाई। अब 90 हुई तो सीधे जाएगी भाई, बिल्कुल सीधे जाएगी, तो ये भी मेरा 90 डिग्री, ठीक है। यहाँ पे मैं केस ले लेता हूँ, ये भी मेरा जो एंगल ए है ये मेरा 45 डिग्री, तो ये भी मेरा 45 डिग्री लेट सपोज कर लेते हैं, ये आपको पहले से गिवन होगा इन्फॉर्मेशन। तो ये 90 हो गई, तो यहाँ से ये सीधे गई सीधे गई, यहाँ पे टकरी, यहाँ पे टकरी। अब बहुत अच्छे से देखेंगे हम, यहाँ पे टकरी, तो अब इसके लिए, इस केस के लिए देखो, इसके लिए पूरा टोटल, इसके लिए मेरा नॉर्मल ऐसा होगा, देखो ना, बिल्कुल बिल्कुल ऐसे है, तो इसके लिए नॉर्मल ऐसा नहीं होगा बिल्कुल, तो ये मेरा नॉर्मल हो जाएगा, ठीक है भाई।
<clears throat> ठीक है जी, यहाँ तक मेरी लाइट ऐसे चलेगी, ये मेरा बिल्कुल ये मेरा नॉर्मल हो गया, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है, ओके जी। अब देखिए ये 90, ये 45, तो ये कितना हो जाएगा जी मेरा 45 डिग्री, ठीक है, ये 45 डिग्री हो गया। और हमें पता है कि भाई एंगल ऑफ इंसिडेंट किसके साथ मिलके बनता है, नॉर्मल के साथ बनता है, तो ये मेरा एंगल ऑफ इंसिडेंट होगा ना, ये वाला, ये वाला एंगल ऑफ इंसिडेंट होगा ना। और देखो जरा, और ये पूरा मिलके 90 होना चाहिए नॉर्मल से, तो देखो ये 45, तो ये भी कितना हो जाएगा मेरे प्यारे बच्चों, ये भी मेरा 45 हो जाएगा, यहाँ पे ये भी मेरा 45 हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे एंगल ऑफ इंसिडेंट हो गया मेरे पे 45 degree, which is, which is, which is greater than critical angle, और क्रिटिकल एंगल यहाँ पे ग्लास है तो 42 डिग्री होगा, तो क्रिटिकल एंगल से फिर बड़ा हो गया। अब क्रिटिकल एंगल से यहाँ पे बड़ा हो गया तो अब क्या होगा, देखो यहाँ पे 45 है तो भाई अब ऐसे करके ये ऐसे आ जाएगा, तो ये 45 है तो ये भी 45, ठीक है भाई। Law of reflection, law of reflection follow करेगा ना, this is angle I, this is angle of reflection, तो ये 45 तो ये भी 45, फिर ये ऐसे ही जाएगा। अब इस केस के लिए नॉर्मल क्या हो जाएगा, यहाँ पे जब ये स्ट्राइक करेगा तो नॉर्मल क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा नॉर्मल ऐसे, ठीक है भाई, नॉर्मल हो जाएगा। यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो, ये भी मेरा 45, ये मेरा 90, तो ये भी मेरा 45, और ये पूरा मैं अगर एंगल लगाऊंगा तो 45, और ये पूरा 90 है ना, ये वाला एंगल पूरा 90 है, तो 45 plus this angle equals to 90, तो ये कितना हो जाएगा, ये वाला एंगल, ये भी 90 हो जाएगा। क्लियर है ये तो यहाँ तक, तो ये एंगल कितना हो जाएगा मेरे प्यारे बच्चों, 45। अब ये 45, ये 45 which is greater than critical angle, फिर क्रिटिकल एंगल से बड़ा होगा, फिर रिफ्लेक्शन होगा, total internal reflection होगा ऐसे करके, और ये भी मेरा आर हो जाएगा मेरा 45। अब ये बिल्कुल एग्जैक्टली ऐसे चल जाएगा क्योंकि ये 90 डिग्री है तो सीधे सीधे चल जाएगा भाई। तो ये केस होते हैं हमारे प्रिज्म के। तो यहाँ तक आई होप आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है। ऐसी बहुत सारे केसेस है, देखते हैं एक एक करके, धीरे धीरे करके सारे क्लियर करते हुए चलेंगे। तो बच्चों अब हम करने वाले हैं केस 3। अब देखो यहाँ पे मैंने एक और प्रिज्म लिया है जिसमें यहाँ पे देखो ये 60 डिग्री है, ये 90 डिग्री, दिस इज 30 डिग्री, ठीक है। बहुत अच्छे से इसको देखेंगे इस केस को, ठीक है। यहाँ पे क्रिटिकल एंगल मेरा 42 डिग्री है, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ से लाइट फेंकता हूँ, ठीक है, अब यहाँ से मैंने बिल्कुल एक स्ट्रेट लाइन फेंकी, तो ये क्या है मेरा 90 डिग्री, ये भी मेरा 90 डिग्री, ठीक है। अब ये 90 डिग्री और यहाँ पे स्ट्राइक हुई है लाइट, ठीक है, ये इंसिडेंट है, यहाँ पे स्ट्राइक हुई, तो ये वाला कितना हो जाएगा भाई, 90 60, ये हो जाएगा 30, ठीक है। अब यहाँ से मैं इस पर नॉर्मल बनाता हूँ, तो अगर मैं इस पर नॉर्मल ऐसे ड्रॉप करूँ तो ये मेरा नॉर्मल हो रहा है, ठीक है भाई। देखो भाई, अब देखो ये 90 और ये, ये जो ये वाला एंगल है यहाँ से और ये पूरा एंगल कितना होगा, 90 होगा। तो ये वाला एंगल मैं निकाल सकता हूँ, ये वाला एंगल जब अगर मैं 90 माइनस थर्टी करूंगा तो ये आ जाएगा, ये आ जाएगा मेरे पे 60 डिग्री। अब ये वाला एंगल मेरे पे कितना आ गया बच्चों, 60 डिग्री। बहुत अच्छा से देखना कि जो मेरा एंगल ऑफ इंसिडेंट है वो कितना आ गया, 60 degree, which is greater than critical angle. तो भाई इसमें क्या होगा, total internal reflection हो जाएगा, बिल्कुल सही। तो ये 60, तो ये भी पूरा का पूरा 60, तो ये भी 60 में रिफ्लेक्ट होगा, ऐसे करके रिफ्लेक्ट हो जाएगा। तो ये 60, तो ये भी 60, यहाँ तक क्लियर है कि नहीं है, ठीक है। तो ये 60, तो ये भी 60। अब मैं यहाँ से इसका नॉर्मल बनाता हूँ, ठीक है भाई, यहाँ तक क्लियर हो गया, यहाँ तक क्लियर है, ठीक है जी। अब देखते हैं आगे, अच्छे से देखते हैं इसको, ठीक है। तो यहाँ से देखिए, अब, अब देखिए अगर अब मैं ये वाला एंगल निकाल सकता हूँ, देखो ये वाला एंगल निकाल सकता हूँ, ये वाला एंगल बिल्कुल निकाल सकता हूँ। देखो ये पूरा देखो कितना है, 30, देखो ये वाला देखो ये 30, ये 60, फिर ये 60, और अगर मैं ये वाला भी ऐड कर दूँ तो ये पूरा एक स्ट्रेट लाइन हो गई। तो देखो 60 प्लस 60 120, और 120 प्लस 30 कितना हो जाएगा, 120, 20, 30, 40, 50, 150, और 180 में से अगर मैं 150 माइनस कर दूं तो कितना आ रहा है, 30 डिग्री। तो ये मेरे पे कितना आ गया भाई, ये वाला मेरे पे 30 डिग्री आ गया। अब ये 30 डिग्री, ये 30 डिग्री, तो मैं ये पूरा निकाल सकता हूँ, बिल्कुल निकाल सकता हूँ भाई। कितना हो जाएगा भाई, ये पूरा ट्रायंगल की बात करूँ तो 30 प्लस 30 प्लस इसको अगर मैं x ले लेता हूँ तो ये हो जाएगा x equals to one eighty degree. तो ये हो जाएगा x equals to one eighty minus sixty which is one twenty degree. तो ये पूरा x कितना हो गया, 120। ये कितना हो गया मेरे प्यारे बच्चों, ये पूरा जो एंगल हो गया ये हो गया 120 का। अब देखो, अब देखो बहुत अच्छे से देखो, ये जो है देखो मैं इसको, इसको आप राइट डाउन कर लो पहले, ये पूरा एंगल जो है 120 का है। अब देखो ये तो 90 का हो गया ना, ये नॉर्मल है, तो अगर ये 90 का तो ये कितने का होगा, 30 का नहीं होगा क्या, 90 प्लस 30, तभी तो 90 प्लस 30 अगर मैं करूं तो कितना हो रहा है 120। तो ये वाला एंगल 120 का हो गया, इसका मतलब ये क्या है मेरे इंसिडेंट रे। अब इस केस में मेरा आई क्या हो गया, आई हो गया मेरा 30 डिग्री, और आई जब मेरा 30 डिग्री हो गया which is less than critical angle, I जो है मेरा वो क्या है, लेस देन क्रिटिकल एंगल। तो इस केस में क्या होता था भाई, जब, अ, डेंसर से रेयरर में जाता था तो अवे फ्रॉम द नॉर्मल। तो देखो कितना इजी हो गया हमारा केस थर्ड, क्लियर है यहाँ तक। ऐसे ही अब हम केस फोर्थ करते हैं यहाँ पे, तो बच्चों अब मैं करता हूँ केस फोर। तो देखो यहाँ पे मैंने ऐसी, अ, प्रिज्म ले लिया, ये थर्टी, ये नाइन्टी, ये सिक्सटी। तो यहाँ से मैंने डायरेक्ट लाइट फेंकी जूम करके, तो ये नाइन्टी डिग्री, ये बिल्कुल ऐसे स्ट्राइक हो गई यहाँ पे, तो ये भी नाइन्टी डिग्री। अब ये नाइन्टी, ये सिक्सटी, तो ये वाला, सॉरी ये नाइन्टी, ये थर्टी, तो ये सिक्सटी डिग्री, ठीक है। अब इसका अगर मैं नॉर्मल बनाऊं ऐसे करके, बिल्कुल नाइन्टी मैंने नॉर्मल बना दिया, नॉर्मल बना दिया तो भाई ये पूरा एंगल नब्बे का होगा। अब यही एंगल साठ का है तो ये वाला तीस का, तो भाई यही वाला जो एंगल होता है ना, ये मेरा आई होता है, क्योंकि नॉर्मल से ही तो मैं देखता हूँ। तो जो मेरा आई है वो है तीस डिग्री, क्या बात है। और आई मेरा लेस देन क्रिटिकल एंगल है, तो क्या होगा, डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम जा रहा हूँ मैं, तो अवे फ्रॉम द नॉर्मल, तो ऐसे हो जाएगा ये, ऐसे अवे फ्रॉम द नॉर्मल. क्या बात है, बहुत ही अच्छे से अवे कर दिया मैंने इसको, ऐसे कर कर ऐसे अवे फ्रॉम द नॉर्मल, क्योंकि यहाँ पे क्या था, क्रिटिकल एंगल बड़ा था आई से। तो यहाँ तक मेरे बच्चों क्लियर हो गया। ऐसे ही क्वेश्चन होने हैं आपके, इतने इजी इजी क्वेश्चन यार, इतना इजी क्वेश्चन होते हैं ना इसके। तो ऐसे ही क्वेश्चन आप सब अटेम्प्ट करो। हमारा चैप्टर हो चुका है ख़त्म, और मैं चाहता हूँ मेरे प्यारे बच्चों ज़्यादा से ज़्यादा मुझे सब्सक्राइबर लाइक करो, शेयर करो। और अब मैं मोल कॉन्सेप्ट भी कराने, कराने वाला हूँ, आ, इसी वीक में मोल कॉन्सेप्ट भी कंप्लीट कराऊंगा। तो मेरे बा-, प्यारे बच्चों मुझे स-, शेयर करिए इसको वीडियो को, ठीक है। ओके बच्चों, बाय बाय।